टीम के साथ साथ मेरे फैमिली भी मेरे साथ काम करता है, साथ साथ मेरा बेटा भी काम कर रहा है सर, और बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है।
वाओ, गुड मॉर्निंग, जोहार। आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं मैं हमारे यूट्यूब चैनल डायमंड में। आप सब अच्छे होंगे और आशा करता हूं आप लोग और भी अच्छे हो जाएं। आज के जो सेशंस है हमारा, वो सेशंस देखने के बाद आप लोग का जो लाइफ स्टाइल है वो चेंज हो जाएगा सर। ये गारंटी के साथ मैं वादा करता हूं, क्योंकि ये वीडियो यदि आप लोग कंटिन्यू फुल देख लिए तो आप लोग का जो लाइफ स्टाइल है वो hundred percent, hundred ten percent change होगा। क्योंकि आज जो हमारे गेस्ट हैं, आज जो हमारे गेस्ट हैं ना, वो ऐसा वैसे गेस्ट नहीं है जिसको आज हम लोग देख के प्रेरणा ले सकते हैं कि ये बिजनेस जो आज हम लोग डायरेक्ट सेलिंग का बोल रहे हैं, ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, आज इस बिजनेस को लोग बोलते हैं बेकार लोगों का बिजनेस है। दोस्तों, बेकार लोगों का बिजनेस है। सच में ये आज बेकार लोगों का बिजनेस है या खास लोगों का बिजनेस है? आज मैं आप लोगों को रूबरू करवाना चाहता हूं कि ये खास लोगों का बिजनेस है और वो खास लोग ही बिजनेस को करते हैं और खास लोग करके आज खास जगह पर पहुंच सकते हैं। ऐसे लोगों का ये बिजनेस है, आम से आम लोगों का बिजनेस है सर। ये प्रूव कर दूंगा आज मैं, क्योंकि आज जो गेस्ट है ना, इस गेस्ट को देखने के बाद आप लोग को प्रूव हो जाएगा नहीं, direct selling is a best. Direct selling के अलावा वैसे कोई बिजनेस नहीं है जो आदमी करना चाहिए। आज डायरेक्ट सेलिंग का जो पार्ट है, जो डायरेक्ट सेलिंग में आज हम लोग एपिसोड को लेते आ रहे हैं, अच्छे अच्छे लोग जो हमारे साथ आ रहे हैं, नहीं बहुत ही हम लोग खुद नसीब हैं जो आज अच्छे अच्छे लोग हमारे साथ आ रहे हैं। तो ऐसे लोगों, ऐसे सर को मैं इन्वाइट करता हूँ। सबसे बड़ी बात है कि आज हमारे साथ जो गेस्ट आए हुए हैं ना, आज धमाल मच जाएगा सर। आज जो इस वीडियो को कंटिन्यू देखेगा आज धमाल मच जाएगा। तो हमारे जो शख्स हैं, मैं शख्स को तहे दिल से नमन करता हूं सर, हमारे चैनल में आने के लिए आपको कोटि कोटि नमस्कार।
Thank you sir.
और सर आपका
मेरा नाम रामदेव पंडित है और मैं मधुपुर से हूँ और मैं एक, एक सहायक अध्यापक के रूप में कार्य भी कर रहा हूँ सर।
वाओ, आज सर देख लीजिए आप लोग को एक ऐसा मैसेज मिलने वाला है, सहायक अध्यापक के रूप में प्रेजेंट है और वो व्यक्ति आज डायरेक्ट सेलिंग को कर रहे हैं। समझ लीजिए सर, आज वीडियो एकदम तहलका मचने वाला है। जो भी आज न्यू व्यूअर हमारे साथ आए हुए हैं वो फट से अपना सब्सक्राइब को कर ले और बेल का घंटी को दबा दें, क्योंकि आने वाला एपिसोड जो होगा ना हमारा धमाल मचते हुए जा रहा है। ये चैनल हमारा एकदम धमाल मचा देगा पूरा ऑल ओवर इंडिया में। एक आज जो शख्स हैं वो छोटा मोटा शख्स नहीं है, एक एज ए टीचर है और वो टीचर आज हमारा प्रूव करके दिखाएंगे कि एज ए डायरेक्ट सेलिंग क्या है। सर आप डायरेक्ट सेलिंग से कितना दिन?
मैं सर डायरेक्ट सेलिंग दो साल से पहले से मैं कर रहा हूँ। उसके पहले मैं सहायक अध्यापक के रूप में कार्य कर रहा हूँ और अभी भी कर रहा हूँ सर।
डायरेक्ट सेलिंग दो साल पहले से सर कर रहे हैं। और सर से मैं जानना चाहता हूँ, मेरा तो आज दिल खुश हो गया। सर से जानना चाहता हूँ कि सर डायरेक्ट टीचर से पहले क्या क्या कर कर्मा कर के आए हैं और टीचर में बवाल मैंने आए और टीचर के बाद फिर डायरेक्ट सेलिंग। सर पहला का आपका कहानी मैं अपना सुनना चाहता हूँ सर, आज दिल खुश कर दिए।
मेरा सर जर्नी बहुत ही माने दुखद है सर। उस समय मैं पहले ये प्राइवेट ट्यूशन पढ़ाता पढ़ाया करता था। उसके बाद धीरे धीरे कड़ी मेहनत करने के बाद मुझे एक सहायक अध्यापक के रूप में एक स्कूल में काम करने को मौका मिला सर, और मैं लंबे समय से ये टीचिंग का काम कर रहा हूँ सर।
लंबे समय से टीचिंग का काम काम कर रहा हूँ सर। एक चीज हमको सुनने में आया है कि आप सर स्कूल पैदल जाते थे।
यस सर, मैं पहले स्कूल पैदल जाया करता था क्योंकि उसमें बहुत कम इनकम मिलता था मुझे, और मैं वहीं से जर्नी स्टार्ट किया हूँ सर।
सर एक सैलरीड पर्सन को लोग बोलते हैं, पहले का जो ज़माना था ना, पिताजी लोग क्या बोलते थे, बेटा पढ़ो लिखो और नौकरी करो। आज सर सामने नौकरी वाले बैठे हुए हैं, सामने ही नौकरी वाले बैठे हुए हैं जो बोलते हैं पैदल स्कूल जाया करता था। तो सर बिलीव तो करना ही होगा, विश्वास अलग चीज़ होता है, बिलीव अलग चीज अलग चीज़ होता है। तो आज आपको बिलीव हंड्रेड परसेंट करना होगा कि सर पैदल स्कूल जाते थे और पैदल जाते जाते सर डायरेक्ट सेलिंग आपको कितना दिन पहले मिला?
बस दो साल पहले मुझे डायरेक्ट सेलिंग ये मिला सर, और मैं अभी डायरेक्ट सेलिंग से बहुत कुछ सीख रहा हूँ और सीखते हुए काम कर रहा हूँ सर।
सर आज सीखते हुए डायरेक्ट सेलिंग को कर रहे हैं, ये बहुत ही बहुत ही अच्छी बात है कि कोई भी चीज़ बिना सीखे नहीं होता है। आज सीखते हुए डायरेक्ट सेलिंग को कर रहे हैं और सीखते सीखते आज सर आपसे मैं एक जिज्ञासा मेरा जग रहा है कि आपका जो टीम टीम जो होता है ना, मतलब नेटवर्क, क्या नेटवर्क है सर?
मेरा सर अभी टीम का जो साइज है सर और दो सौ करीब लगभग हो चुका है और बहुत अच्छे से टीम अभी काम कर रही है सर, और मैं उसको लीड कर रहा हूँ।
वाओ सर दो सौ का टीम सर, अरे वाह, मतलब आज माइंड चेंज हो जाएगा सर। दो सौ का टीम को लीड एक teacher, as a teacher sir 200 का टीम को लीड कर रहे हैं, ये कम बड़ी बात नहीं है सर। 200 का टीम को लीड करना छोटा मोटा चीज नहीं है सर, वो भी पार्ट टाइम के हिसाब से। लोगों के पास समय नहीं है सर, लेकिन आज सर के पास कितना समय है सर वो तो सर ही बता पाएंगे। आज 200 लोगों को लीड कर रहे हैं और साथ ही साथ सर आपसे मैं और एक जिज्ञासा मेरा जग रहा है कि और एक चीज हमको पूछना बहुत जरूरी है कि आपका जो बिजनेस जो लीडर्स हैं, क्या आपके माध्यम से वो कमा रहे हैं?
हाँ सर, आज मेरे माध्यम से वो भी कमा रहे हैं क्योंकि मैं छः घंटा में अपने स्कूल को दे चुका हूँ सर, जिसको समय बेचना कहता है, वो मैं ऑलरेडी बेच चुका हूँ। वहाँ नौ से तीन बजे मैं स्कूल में रहता हूँ और तीन बजे के बाद मैं टीम के साथ रहता हूँ और टीम को मैं लीड करता हूँ और अच्छे तरीके से मेरा टीम काम कर रही है सर।
अच्छे तरीके से काम कर रही है। ये एक मैसेज सर लोगों को पास जाना चाहिए कि एक एज ए लीडर और एक टीचर, टीचर यदि वो रहते सर, यदि टीचर आज भी हैं, लेकिन टीचर में सर आप किसी को जॉब दे सकते थे क्या?
नो सर, मैं टीचर से किसी को जॉब नहीं दे सकता हूँ सर।
सर खुद कह रहे हैं कि टीचर से किसी को जॉब नहीं दे सकते हैं, लेकिन आज एक टीचर के एक डिसीजन, छोटा सा डिसीजन, ज़्यादा बड़ा डिसीजन नहीं होता है सर, लोगों को बहुत बड़न लगता है ये काम, लेकिन ये छोटा सा डिसीजन लेने के बाद आज वो शख्स ने 200 लोगों का टीम क्रिएट कर दिया दो साल में, सिर्फ दो साल, ओनली फॉर टू इयर्स में वो दो साल के दरमियान आज बड़ा टीम क्रिएट करने जा रहे हैं। और सर से मैं पूछना चाहता हूं कि सर दो साल में आपका अचीवमेंट क्या रहा?
दो साल में मेरा सर अचीवमेंट कहा जाए तो अभी कुछ भी नहीं है। मैं छोटा सा अचीवमेंट बताना चाहता हूँ। मैं पहले स्कूल पैदल जाया करता था, लेकिन जैसे ही मैं MiLifestyle direct selling में आया तो मैं धीरे धीरे वहाँ से एक बाइक खरीदा हूँ जिसका नाम सिटी हंड्रेड है। और एक कहा जाए जो जिसका सपना होता सर फोर व्हीलर का, एक साल पहले मैं फोर व्हीलर खरीदा हूँ सर, और मैं उसका आनंद ले रहा हूँ, मज़ा ले रहा हूँ सर।
वाओ, आप क्या बताएं सर, अब हम बताएं क्या आपको, इससे ज़्यादा और क्या बता सकते हैं कि एज ए टीचर पूरे ज़िंदगी में तो शायद एज ए बहुत सारे हम टीचर देखे हैं लाइफ में सर, अभी तक किसी के पास फोर व्हीलर नहीं है। सकते हैं कि एक ऐसे पर्सन आज टीचर का काम करते हुए आज डायरेक्ट सेलिंग को लिए, बाइक अचीव किए, मोबाइल अचीव किए, लैपटॉप अचीव किए और साथ ही साथ फोर व्हीलर जो आदमी का सपना होता है वो फोर व्हीलर भी अचीव किए। तो सर से हम जानना चाहते हैं आपके पास जो फोर व्हीलर है वो कौन सा गाड़ी है?
मेरे पास वो फोर व्हीलर है अल्टो वी एक्स आई सर, वो लगभग साढ़े चार लाख की गाड़ी है जो ऑन रोड प्राइस से मैं ख़रीदा हूँ और मैं सारे फैमिली का उसका मैं आनंद ले रहा हूँ सर, अभी चला रहा हूँ उसको।
बताइए सर, साढ़े चार लाख का गाड़ी सर ने परचेज किए हैं डायरेक्ट सेलिंग के बदौलत, और वो आनंद भी ले रहे हैं, मज़ा भी ले रहे हैं, घूमने का मज़ा भी ले रहे हैं। तो एक एक चीज़ सीमित पता चल जा रहा है, डायरेक्ट सेलिंग में आज़ादी है, फ्रीडम है। मतलब इसको यदि हम लोग बढ़िया तरीके से करते हैं तो आने वाला समय हमारे पास एक आज़ादी, एक फ्रीडम होगा जो हम लोग कर सकते हैं और लोगों को भी करवा सकते हैं। तो सर आपसे मेरा और एक जिज्ञासा लगा, मैंने देखिए जिज्ञासा का कमी नहीं होना चाहिए, लेकिन आज मेरा एक एक निकल रहा है, एक एक निकल रहा है कि अब सर हमारे जो व्यूअर हैं, आपके जो दर्शक है, ये वीडियो सर लाखों नहीं करोड़ों में भागेगा, हमको पता है सर, उम्मीद है आप लोग इस वीडियो को लाखों नहीं करोड़ों तक भेजिए, क्योंकि एज ए टीचर यदि डायरेक्ट सेलिंग, वो भी सर झारखंड में इतिहास रचने वाला है, इतिहास रचने वाला है आने वाला समय। जो बिजनेस को जो समझ लिया ना सर, वो इतिहास रच देंगे। तो सर आप दर्शकों को क्या मैसेज देना चाहते हैं?
मैं इस DIAMOND Channel के माध्यम से मैं दर्शकों को बताना चाहता हूं कि ये डायरेक्ट सेलिंग का जो बिजनेस है उसमें MiLifestyle का जो बिजनेस है, जो आयुष मंत्रालय से अप्रूवल है, वो बिजनेस बहुत अच्छा है और वो बिजनेस सारे लोगों को करना चाहिए। एज ए स्टूडेंट को तो हर हाल में करना चाहिए, क्योंकि इस मतलब डायरेक्ट सेलिंग के बदौलत बहुत कुछ प्राप्त किया जा सकता है। लोगों का सपना पूरा हो रहा है, आने वाले लोग का मतलब और भी सपना से बड़ा सपना पूरा होने वाला है और ये सेक्टर जो है एक टाइम फ्रीडम और मनी फ्रीडम मिलने वाला है सर।
सर आपसे मैं और एक ये, मतलब बात रखना चाह रहा हूँ कि सर आप क्या अकेले काम करते हैं ना, आपके साथ में और कोई भी?
मेरे साथ टीम के साथ साथ मेरे फैमिली भी मेरे साथ काम करता है, साथ साथ मेरा बेटा भी काम कर रहा है सर, और बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है।
वाओ वाओ, बेटा भी काम करता। आप समझ लीजिए हम लोग डायरेक्ट सेलिंग को किस नज़र से देख रहे हैं सर। डायरेक्ट सेलिंग एक ऐसा माने जरिया है जो पीढ़ी टू पीढ़ी, मतलब एक जनरेशन से सेकेंड जनरेशन सर ने अभी दो साल के अंदर सेकेंड जनरेशन को भी डाल चुका है इस बिजनेस में। इस बिजनेस का खासियत देखिए सर। और सर से मेरा एक सवाल, सब सवाल ही बोलेंगे कि आने वाला कमिटमेंट सर से मैं लेना चाहता हूँ कि आने वाला पाँच साल के अंदर आप क्या करना चाहते हैं?
मेरा सर आगे पाँच साल का ये कमिटमेंट है सर कि मैं अपना फोर व्हीलर जो ले ले चुका हूँ उसका आनंद तो ले रहा हूँ। मेरे टीम में भी पाँच छः फोर व्हीलर होना चाहिए, मैं एक कमिटमेंट के साथ काम कर रहा हूँ और वो टीम में सर गाड़ी आएगा ही आएगा सर।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त तरीके से सर ने कमिटमेंट किया। और यही बोल के आज का जो सेशन है मैं यहीं पर आ, ये ख़त्म करते हुए आ रहा हूँ। लेकिन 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 आने वाला जो सेशन होगा ना ज़बरदस्त तरीके से, अभी आज टीचर को देखें, आने वाला जो सेशन है, एक लड़का नॉर्मल व्यक्ति जो कभी खेत में हल जोतता था, एक हाथी भगाने वाला लड़का अभी इस चैनल के माध्यम से आ रहा है, वो भी फोर व्हीलर को मेंटेनेंस कर रहा है। बहुत ही मज़ा आएगा, उस सेक्शन को भी हम लोग देखेंगे और आगे बढ़ाएंगे। तो इसीलिए अभी से अभी से जो भी न्यू गेस्ट आज पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं वो फट से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो भी वीडियो आपके पास आएगा वो तुरंत आपके पास जाना चाहिए, जाना चाहिए। यही बोल के आज का जो सेशन है मैं यहीं पर एंड करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।